Well, I belong to that species of human being called the Palghat Brahmin. As I am fond of telling my audiences, the Palghat Brahmin comes in four varieties. They are cooks, they are crooks, they are civil servants, or they are musicians. These are the four varieties.
मैं मानवों की उस प्रजाति का हिस्सा हूँ जिन्हें पालघाट ब्राह्मण कहा जाता है।
Give it to each of these, I am certainly a good cook. I am probably a crook.
इनकी चार किस्में पाई जाती हैं, रसोइये, धोखेबाज, civil servant और संगीतकार।
I have been a civil servant and I know I am not a musician, but I know enough to appreciate.
मैं समझता हूँ मुझमें थोड़ी बहुत ये सारी खूबियाँ हैं।
Palghat has got 92 Brahmin villages Agraharam.
मैं अच्छा खाना बनाता हूँ, मैं थोड़ा बहुत धोखेबाज भी हूँ, मैं सिविल सर्वेंट हूँ, मैं संगीतकार भले ही ना हूँ लेकिन संगीत की समझ मेरे अंदर है।
These are settlements of people who migrated four, five hundred years ago parts of Tamil Nadu.
ये हैं टीएन शेषन, जिन्होंने एक जमाने में एक बहुचर्चित जुमला बोला था, I eat politicians for breakfast, यानी मैं नाश्ते में राजनीतिज्ञों को खाता हूँ। भारतीय चुनाव व्यवस्था में आमूल बदलाव करने का श्रेय अगर किसी को दिया जा सकता है तो वो हैं टीएन शेषन। उनको मुख्य चुनाव आयुक्त बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी चंद्रशेखर सरकार में वाणिज्य मंत्री रहे डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने, जिन्होंने 60 के दशक में शेषन को हार्वर्ड विश्वविद्यालय में पढ़ाया भी था। 9 दिसंबर 1991 की रात को वो और रॉक्सना स्वामी मुख्य चुनाव आयुक्त के पद का प्रस्ताव लेकर शेषन के पंडारा रोड स्थित घर में गए थे। शेषन ये पेशकश सुनकर बहुत खुश नहीं हुए थे। उन्होंने कहा था कि वो राजीव गांधी की राय लेकर बताएंगे कि उन्हें ये पद स्वीकार है या नहीं। शेषन की जीवनी शेषन एन इंटीमेट स्टोरी लिखने वाले वरिष्ठ पत्रकार के गोविंदन कुट्टी बताते हैं।
He had a raw deal from the VP Singh government. He had been uh, confined to the Planning Commission. Then came the uh, Chandrashekhar government.
VP Singh की सरकार ने उनके साथ बुरा सुलूक किया। उन्हें योजना आयोग में पटक दिया गया। चंद्रशेखर सरकार में वाणिज्य मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी की वजह से शेषन को यह पद मिला। उन्होंने देर रात राजीव गांधी को फोन मिलाया। जब शेषन राजीव गांधी के घर पहुंचे तो वो अपने ड्राइंग रूम में थोड़ी उत्सुकता के साथ उनका इंतजार कर रहे थे। उनकी बातचीत सिर्फ पांच मिनट चलने वाली थी, लेकिन बहुत जल्दी ये समय बीत गया। राजीव ने जोर से आवाज लगाई, the fat fellow is here, क्या आप हमें कुछ चॉकलेट्स भिजवाएंगे? चॉकलेट शेषन और राजीव गांधी दोनों की कमजोरी थी। थोड़ी देर की बातचीत के बाद राजीव गांधी ने शेषन को मुख्य चुनाव आयुक्त का पद स्वीकार करने के लिए अपनी सहमति दे दी, लेकिन वो इससे बहुत ज्यादा खुश नहीं थे। घंटे भर बाद जब राजीव ने शेषन के बाहर जाने के लिए दरवाजा खोला तो उन्होंने शेषन को छेड़ते हुए कहा, वो दाढ़ी वाला शख्स उस दिन को कोसेगा जिस दिन उसने तुम्हें मुख्य चुनाव आयुक्त बनाने का फैसला किया था।
ये दाढ़ी वाले शख्स और कोई नहीं, प्रधानमंत्री चंद्रशेखर थे। टीएन शेषन के राजीव गांधी के नजदीक आने की भी एक दिलचस्प कहानी है। वो पहले वन और फिर पर्यावरण सचिव हुआ करते थे। वहां उन्होंने इतना अच्छा काम किया कि राजीव ने आंतरिक सुरक्षा मंत्रालय में उन्हें सुरक्षा सचिव बना दिया।
As security secretary, he began to do the job of Someone who was more than a secretary. Like, you know, he became a security expert himself. So much so
सुरक्षा सचिव के रूप में शेषन सचिव से कहीं बड़ा काम करने लगे। वे खुद सुरक्षा विशेषज्ञ बन गए। एक बार उन्होंने राजीव गांधी के मुंह से बिस्किट खींच लिया, ये कहते हुए कि प्रधानमंत्री को ऐसी कोई चीज नहीं खानी चाहिए जिसका पहले परीक्षण न किया गया हो। एक बार 15 अगस्त को राजीव गांधी बहुत से लोगों के साथ विजय चौक से इंडिया गेट तक दौड़ने वाले थे। वो ट्रैक सूट पहने हुए थे। थोड़ी दूरी पर शेषन बंद गले के कोट और पतलून में सारा इंतजाम देख रहे थे। राजीव गांधी ने उन्हें देखकर मजाक किया, आप वहां क्या सूट बूट पहने खड़े हैं, आइए आप भी हमारे साथ दौड़िए, आपका मोटापा थोड़ा कम हो जाएगा। इस पर शेषन ने तपाक से जवाब दिया, कुछ लोगों को सीधे खड़े रहना पड़ता है ताकि देश का प्रधानमंत्री दौड़ सके। थोड़ी देर बाद वो हुआ जिसकी राजीव गांधी को बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। अभी वो कुछ ही मिनट दौड़े होंगे कि सुरक्षाकर्मी उनके चारों तरफ घेरा बनाते हुए एक उन्हें ऐसी जगह ले गए जहां एक कार खड़ी थी जिसका इंजन चालू था। उन्होंने राजीव को कार में बिठाया और ये जा वो जा, एक मिनट के भीतर उन्होंने उनको उनके घर के अंदर पहुंचा दिया। ऐसा करते हुए सुरक्षाकर्मी राजीव गांधी से नजरें नहीं मिला पा रहे थे, लेकिन उन्हें पता था कि उन्हें ये हर हाल में करना होगा। शेषन के निर्देश थे कि प्रधानमंत्री की सुरक्षा के साथ कोई खिलवाड़ नहीं हो सकता।
मुख्य चुनाव आयुक्त बनने के पहले ही दिन उन्होंने अपने पहले चुनाव आयुक्त रहे पेरी शास्त्री के कमरे से सभी देवताओं की मूर्तियां और कैलेंडर हटवा दिए। ये तब था जब शेषन खुद बहुत धार्मिक व्यक्ति थे। उनकी आज़ाद प्रवृत्ति का पहला नमूना तब मिला जब उन्होंने राजीव गांधी की हत्या के बाद तत्कालीन सरकार से बिना पूछे लोकसभा चुनाव स्थगित करा दिए। धीरे धीरे वो चुनाव आयोग के दफ्तर को सेंटर स्टेज में ले आए। एक बार उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था,
One of my distinguished predecessors wrote to government and said he wanted sanction of 30 rupees to buy a book. That was the autonomy of the Election Commission. The Election Commission was treated as somewhat of a sidekick of the government.
चुनाव आयोग की स्वायत्तता का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि मेरे एक पूर्ववर्ती ने सरकार को पत्र लिखा कि उन्हें तीस रुपए की मंजूरी दी जाए, जिससे वो एक किताब खरीद सकें।
I still
चुनाव आयोग के साथ सरकार के पिछलग्गू जैसा बर्ताव किया जाता था। मुझे याद है जब मैं कैबिनेट सचिव था, प्रधानमंत्री ने मुझे बुलाकर कहा कि मैं चुनाव आयोग को बता दूं कि मैं फला फला दिन चुनाव करवाना चाहता हूं। मैंने कहा हम ऐसा नहीं कर सकते, हम चुनाव आयोग को सिर्फ ये बता सकते हैं कि सरकार चुनाव के लिए तैयार है। मुझे याद है कि मुख्य चुनाव आयुक्त कानून मंत्री के दफ्तर के बाहर बैठकर इंतजार किया करता था कि उसे कब अंदर बुलाया जाए। मैंने कहा मैं कभी ऐसा नहीं करूंगा, मैं किसी भी समय बातचीत के लिए तैयार हूं, बशर्ते हमारे साथ सम्मान का व्यवहार हो। हमारे दफ्तर में सभी लिफाफों पर लिखकर आता था चुनाव आयोग भारत सरकार। मैंने उन्हें साफ कर दिया कि मैं भारत सरकार का हिस्सा नहीं हूं।
उन्नीस के शुरू से ही सेशन ने सरकारी अफसरों को उनकी गलतियों के लिए लताड़ना शुरू कर दिया था। उसमें केंद्र के सचिव और राज्यों के मुख्य सचिव भी शामिल थे। एक बार शहरी विकास मंत्रालय के संयुक्त सचिव के धर्मराजन को त्रिपुरा में हो रहे चुनावों का पर्यवेक्षक बनाया गया, लेकिन वो अगरतला जाने के बजाय एक सरकारी यात्रा पर थाईलैंड चले गए। टीएन शेषन ने आदेश दिया।
श्री धर्मराजन जैसे अफसरों को यह गलतफहमी है कि चुनाव आयोग के अंतर्गत उनका काम एक तरह का स्वैच्छिक काम है, जिसे वो चाहें तो करें या न करें। वो अगर सोचते हैं कि विदेश जाना या उनके विभाग का काम चुनाव आयोग के काम से ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो उनकी इस गलतफहमी को ठीक किया जाना चाहिए। उनको इसकी कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन चुनाव आयोग ने इस विकल्प का इस्तेमाल न करते हुए उनकी गोपनीय रिपोर्ट में विपरीत प्रविष्टि करने का फैसला किया है।
सेशन के इस आदेश से सत्ता के गलियारों में तहलका मच गया, लेकिन अभी बहुत कुछ होना बाकी था। 2 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को रक्षाबंधन के दिन टीएन शेषन ने एक 17 पेज का आदेश निकाला कि जब तक सरकार चुनाव आयोग की शक्तियों को मान्यता नहीं देती, तब तक देश में कोई भी चुनाव नहीं कराया जाएगा। सेशन ने अपने आदेश में कहा,
जब तक वर्तमान गतिरोध दूर नहीं होता, जो कि सिर्फ भारत सरकार द्वारा बनाया गया है, चुनाव आयोग अपने आप को अपने संवैधानिक कर्तव्य निभा पाने में असमर्थ पाता है। उसने तय किया है कि इसके नियंत्रण में होने वाले हर चुनाव, जिसमें राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव और विधानसभा के उपचुनाव, जिनके कराने की घोषणा की जा चुकी है, आगामी आदेश तक स्थगित रहेंगे।
इस आदेश पर प्रतिकूल प्रतिक्रिया आनी स्वाभाविक थी। उन्होंने पश्चिम बंगाल की राज्यसभा सीट का चुनाव नहीं होने दिया, जिसकी वजह से केंद्रीय मंत्री प्रणब मुखर्जी को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ज्योति बसु इतने नाराज हुए कि उन्होंने उन्हें पागल कुत्ता कह डाला। विश्वनाथ प्रताप सिंह ने कहा, हमने पहले कारखानों में लॉकआउट के बारे में तो सुना था, लेकिन सेशन ने तो प्रजातंत्र को ही लॉकआउट कर दिया है। सरकार ने इसका तोड़ निकालने के लिए चुनाव आयोग में दो और चुनाव आयुक्तों जीवीएस कृष्णमूर्ति और एमएस गिल की नियुक्ति कर दी। सेशन उस दिन दिल्ली से बाहर पुणे गए हुए थे। बाद में मुख्य चुनाव आयुक्त बने एमएस गिल याद करते हैं।
मैं एग्रीकल्चर सेक्रेटरी था। मैं उस दिन ग्वालियर गया था, वहाँ एग्रीकल्चर के दौरे दूरे उधर जाना था। तो जब मैं यहाँ से चढ़ के ग्वालियर स्टेशन पे उतरा तो commissioner Gwalior was waiting for me. तो उन्होंने मुझे कहा जी घर चले, कॉफ़ी पिए। तो वो मेरे को घर ले गए और घर जाके उन्होंने कहा जी अमरनाथ वर्मा, जो मेरे से एक साल सीनियर था और मेरा दोस्त था, मध्य प्रदेश आईएएस, उनसे बात करो। तो मैंने बात करी, वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी था नरसिम्हा राव का। उन्होंने कहा भाई तुम वापस आ जाओ, मैं आपको प्लेन भेज देता हूँ छोटा। तो मैं तीन चार बजे वहाँ पहुँच गया। ऑर्डर उन्होंने बना चुके थे, कि मैं और जीवीजी कृष्णमूर्ति एज कमिश्नर्स, मेरी तबीयत ऐसी है कि जो कहना ठोक के कहो, सो हुई मेरी। और वो बहुत विद्वान आदमी थे, मैं नरसिम्हा राव की इज्जत करता हूँ। उसके बाद मैंने जाके चार्ज लिया। जो कृष्णमूर्ति था वो पहले ही जाके चार्ज ले चुका था, वो उतावला था कि नौकरी ले।
कृष्णमूर्ति ने पद संभालते ही राष्ट्रपति से शिकायत की कि उन्हें आयोग में बैठने की जगह नहीं दी जा रही। उनकी सेशन से पहली मुलाकात भी खासी कटु रही।
सेशन तो इतना गर्म हो गया क्योंकि उसको टेम्पर बहुत कि भाई ये मेरे से क्या हो गया, नरसिम्हा राव के खिलाफ ये वो, और स्टे ऑर्डर वो ले नहीं सका, अगर तो यहाँ होता तो कुछ करता या ना करता। वो तो बिल्कुल ही गुस्से में, वो जो शिवजी का तांडव है ना, तो वो नाचने <laughs> लगा कई किस्मों से, और वो छोटी छोटी बात पे लड़ता था, इनको कमरा मत दो, कमरा इधर दो, उधर मत दो।
टीएन शेषन ने इन दोनों चुनाव आयुक्तों के साथ सहयोग नहीं किया। हद तब हो गई जब वो अमेरिका गए तो उन्होंने इन दो लोगों के बजाय उपचुनाव आयुक्त डीएस बग्गा को अपना चार्ज दिया।
मैं तो सेशन से भी बात करता था क्योंकि हमारा आईएएस का और मेरी वो रिस्पेक्ट करता था, and I also treated him the way the CEC should be treated. Seshan गया हुआ था अमेरिका, तो वो बग्गा को इंचार्ज बना गया। अब दो कमिश्नर बैठे हैं प्रेसिडेंट के अपॉइंटेड, तनख्वाह ले रहे हैं, तो वो हमें नहीं कह के गया, वो बग्गा को how can a deputy election commissioner take over, but he was doing it. तो जब सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी, उन्होंने हैरान हो गए कि यार ये तो हद ही है। तो फिर उन्होंने उस ऑर्डर में कहा, दोनों का ऐसा झगड़ा रहता था, Gill alone try to carry it forward and tell them कि यार कुछ काम कर लें। फिर उन्होंने अखीर में ऑर्डर कहा कि जब तक सेशन वहां है, Gill will hold the charge.
बहरहाल इन दो चुनाव आयुक्तों के रहते टीएन शेषन ने अपना कार्यकाल पूरा किया। उनके बारे में कहा जाता था कि भारतीय राजनेता सिर्फ दो से डरते हैं, पहला ईश्वर और दूसरा सेशन। लेकिन सेशन का मानवीय पक्ष भी था। वो कर्नाटक संगीत के शौकीन थे, उनको इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जमा करने का बहुत शौक था।
He would himself say, Govindankutty, I like to carry, collect as many telephones as possible, as many electronic gadgets.
वो कहा करते थे कि मैं जितना संभव हो उतने टेलीफोन जमा करना चाहता हूँ।
Uh, in my cupboard, you will find that.
यही हाल दूसरे electronic gadgets का भी था।
But then the funny thing is that most of these things are I doesn't use any of them.
ये electronic gadget इस्तेमाल करने के लिए नहीं, सिर्फ देखने के लिए खरीदे जाते थे। उनके पास चार टीवी set थे, उनमें से वो किसी को दिन में दो घंटे से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते थे।
I remember uh, Remington Enigma which I had. I once asked how do you tie his haircut?
उनकी हर दूसरी मेज़ या अलमारी में एक Stereo recorder रखा रहता था।
There's not much of it, paid. But uh, while we are traveling in the US, I one demand or one uh,
उनका fountain पेनों का संग्रह तो नायाब था। जो भी बच्चा उनके घर आता उसको वो अक्सर एक pen भेंट में देते, जबकि वो खुद एक बेहद साधारण बॉल पेन से लिखते थे।
So I said, you know, uh, how do you do? Never much to look at, as you said.
सिर्फ वयस्क होने के प्रतीक के तौर पर वो एक मामूली घड़ी पहनते थे, जबकि उनकी अलमारी में दुनिया की एक से एक महंगी घड़ियां पड़ी रहा करती थीं।
Um, uh, somehow, you know, I the uh, the barber
चीजें जमा करना उनका शौक था, उनका इस्तेमाल करना नहीं।
सेशन ने अपने कार्यकाल के दौरान प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव से लेकर हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल गुलशेर अहमद और बिहार के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव किसी को नहीं बख्शा। उन्होंने बिहार में पहली बार चार चरणों में चुनाव करवाए और चारों बार तारीखें बदली गईं। ये बिहार के इतिहास का सबसे लंबा चुनाव था।
उसने election commission को इंडियन पॉलिटिक्स के सेंटर में बिठा दिया, डरने लगे। ये उसका काम है, करा था उसने। उससे पहले जितने भी बड़े बड़े आप कहते हो फलां सी सी फलां, they were just routine one member commissions.
रेहान फ़ज़ल, BBC Delhi.